गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं हूं जितेंद्र अजमेरा The Crazy Programmer की तरफ से। आज हम एक स्टेप और आगे बढ़ेंगे और आज हम सीखेंगे Hierarchical Data Model. जैसा कि हमने हमारे डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम वाले वीडियो में पढ़ा था कि DBMS के चार टाइप्स होते हैं, उनमें सबसे पहला होता है हायरार्किकल, क्योंकि ये सबसे पहले बनाया गया था, इसीलिए हम Hierarchical Data Model को ही सबसे पहले स्टडी करते हैं। देखिए, ये मॉडल काफ़ी सिंपल है। इसमें अगर हम ध्यान से देखें तो ये ट्री स्ट्रक्चर की तरह बना हुआ है। सबसे ऊपर एक डेटा, फिर उससे बाद उससे जुड़े हुए डेटा, देन हर डेटा के खुद के सब डेटा है। इसीलिए इसे Hierarchical Data Model बोला जाता है। क्यों? क्योंकि एक हायरार्की सपोर्ट करते हैं, एक सीक्वेंस में चलते हैं, step by step, unique direct randomly कहीं पे भी चले गए। एग्जाम्पल की बात करूं, अगर मुझे इस वाले डेटा पे आना है तो उसके लिए मुझे यहाँ से आना होगा, देन इधर, देन यहाँ से फॉलो करते हुए यहाँ पे, एंड देन यहाँ। तो ये एक हायरार्की, एक step by step sequence follow किया गया है, इसीलिए इसे HierarchicalModel बोला जाता है। अब अगर हम इस एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझना चाहें, आप उदयपुर आ रहे हैं। अब आपके पास उदयपुर आने के दो रीज़न हो सकते हैं, या तो एंटरटेनमेंट, घूमने फिरने के लिए, या फिर किसी काम से आ रहे हैं। यानी यहाँ पे आपके पास में दो चॉइस आई, लेकिन पहला रीज़न क्या है, उदयपुर आना। तो उसके बाद आपके पास में दो चॉइस है। अब थोड़ा सा नीचे आते हैं, अगर आप घूमने आ रहे हैं तो आपके पास में तीन चॉइस हो जाएगी, या तो आप मूवी देखने जा सकते हैं, या फिर आप ट्रैवलिंग पे जा सकते हैं, या फिर आप फन पार्क जा सकते हैं। अगर आप मूवी देखने आ रहे हैं तो उदयपुर में आपके पास दो चॉइस हो जाएगी, या तो आप पीवीआर जाएंगे या आइनॉक्स जाएंगे। ये ओनली बेसिक्स है, there are so many multiplex available in Udaipur. Travel की बात करें तो आप लेक घूमने जा सकते हैं, या आप ओल्ड सिटी में घूमने जाएंगे, या फिर पहाड़ी इलाकों में घूमने जाएंगे जो उदयपुर के आसपास में अच्छी हिली लोकेशन से वहाँ जाएंगे। लेकिन अगर आप सिर्फ वर्क के लिए आ रहे हैं तो आप सीधा ऑफिस जाएंगे एंड देन वापस बैक टू होम। सो तो HierarchicalModel एक ट्री स्ट्रक्चर को सपोर्ट करते हुए बनाया जाता है। इसमें सबसे ऊपर की तरफ जो डेटा ऑब्जेक्ट होता है उसे बोला जाता है पेरेंट, और जो उसके नीचे की तरफ जो ऑब्जेक्ट इससे जुड़े होते हैं उन्हें बोला जाता है चाइल्ड। अब चूंकि हम DBMS की बात कर रहे हैं तो हम इन्हें डेटा ब्लॉक्स नहीं बोल सकते, इन्हें बोला जाता है node, N O D E node. ये सभी नोड्स हैं, हर एक नोड एक इंफॉर्मेशन होल्ड करके रखता है। अब यहाँ पे जो सबसे ऊपर की तरफ नोड मौजूद है उसे बोला जाता है पेरेंट नोड। ये हो गया पेरेंट नोड। अब अगर हम इससे देखें तो इससे दो चाइल्ड नोड निकल रहे हैं, यानी कि पेरेंट नोड से जो दो, अ, लीफ टाइप स्ट्रक्चर निकल रहा है, जो दो ऑप्शंस निकल रहे हैं, ये हो गए दोनों इसके चाइल्ड नोड।
एक तो ये और एक ये, ये दोनों चाइल्ड नोड है। लेकिन अगर हम थोड़ा ध्यान से देखें तो इस चाइल्ड नोड के भी वापस फिर से तीन चाइल्ड नोड है। तो उस कंसेप्ट में अगर हम देखें तो ये पेरेंट नोड, ये दोनों चाइल्ड नोड। लेकिन अगर हम इस वाले ब्लॉक की बात करें तो यहाँ पर ये हो जाएगा पेरेंट और ये तीनों हो जाएंगे चाइल्ड नोड। बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर ये पेरेंट नोड बन जाएगा, ये इसका चाइल्ड नोड हो जाएगा। अब अगर इनकी बात करें तो ये पेरेंट नोड हो जाएगा और ये चाइल्ड नोड हो जाएंगे, ये पेरेंट नोड हो जाएगा, ये चाइल्ड नोड हो जाएंगे। तो इस तरह से एक बार में केवल पेरेंट और चाइल्ड रिलेशनशिप को ही इसमें दिखाया गया है। तो ये हो गया पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप। जब आपके पास में मल्टीपल लेवल वाला hierarchical model मौजूद हो तो जो सबसे ऊपर का पेरेंट नोड है उसे बोला जाता है रूट नोड या रूट पेरेंट नोड, क्योंकि वो इस पूरे ट्री की जड़ है, इसलिए उसे रूट नोड या रूट पेरेंट नोड बोला जाता है। इसी सीक्वेंस को फॉलो करते हुए डेटा जो है फिल किया जाता है। अगर कॉलेज का एग्जांपल लें, अगर आप कॉलेज में एंटर हुए हैं, आप कॉलेज में इंफॉर्मेशन लेना चाह रहे हैं तो वहाँ पे आप डिपार्टमेंट की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, तो डिपार्टमेंट अलग हो जाएगा। अगर आप ह्यूमन पावर की इन्फॉर्मेशन लेना चाहें तो ह्यूमन पावर इधर हो जाएगा। अब डिपार्टमेंट में मल्टीपल अलग हो जाएंगे, सिविल अलग, मैकेनिकल अलग एंड then M B अलग। अगर आप ह्यूमन पावर में जा रहे हैं तो ह्यूमन पावर में स्टूडेंट अलग एंड स्टाफ अलग। इस तरह से आपको हर बार नोड स्ट्रक्चर ही फॉलो करना है, ट्री स्ट्रक्चर ही फॉलो करना है, इसीलिए इसको hierarchical data model बोला जाता है। इसी तरह से कंप्यूटर के अंदर इस तरह के DBMS में डेटा स्टोरेज किया जाता है। अब अगर बात करें इसकी कुछ बेसिक चीज़ों की, जैसा मैंने बताया ये ट्री स्ट्रक्चर को फॉलो करता है। Okay, second thing upside down, ये हमेशा ऊपर से नीचे की तरफ ही रीड किया जाता है। इसको आप नीचे से ऊपर की तरफ रीड तो कर सकते हैं पर क्रिएट नहीं कर सकते, एक्सेस नहीं कर सकते। यानी कि मुझे रीड करना हो कि भाई मुझे लेक घूमना है, लेक घूमने के लिए कहाँ जा सकता हूँ, यानी कि ट्रैवलिंग पे जाना पड़ेगा। ट्रैवलिंग के लिए कहाँ जा सकते हैं, एंटरटेनमेंट मतलब एंड एंटरटेनमेंट के लिए कहाँ जा सकता हूँ मैं, उदयपुर। यानी सिंपल सा, अगर मुझे लेक घूमनी है तो मैं उदयपुर जा सकता हूँ। यानी कि मैं इसको रिवर्स पैटर्न में पढ़ तो सकता हूँ, स्टडी तो कर सकता हूँ, पर रिवर्स पैटर्न में क्रिएट नहीं कर सकता। क्रिएट कैसे करूँगा, सबसे पहले Udaipur, then entertainment, then travel and then lake. इसलिए इसको अप साइड डाउन अप्रोच बोला जा सकता है। यानी कि क्रिएट करने के लिए या एक्सेस करने के लिए हमें अपसाइड टू डाउन आना होगा। रीड करने के लिए जो पहले से बना हुआ है वहां पे हम डाउन से अपसाइड जा सकते हैं। ओके, पेरेंट चाइल्ड रिलेशन जैसा मैं बता चुका हूँ, पेरेंट नोड उससे चाइल्ड नोड निकलते हैं, लेकिन अगर उस चाइल्ड नोड के भी चाइल्ड नोड्स हैं तो वो पेरेंट नोड बन जाएगा। लेकिन इस वाले के लिए हमेशा पेरेंट नोड, हमेशा ये चाइल्ड नोड ही रहेगा। यानी कि एक ही नोड दोनों रोल प्ले कर सकता है सिवाय रूट नोड को छोड़ के, क्योंकि वो सबसे टॉप पे रहता है।
फिर बात करते हैं वन टू मैनी रिलेशन। यहाँ पे एक डेटा ऑब्जेक्ट या एक नोड मल्टीपल नोड से रिलेशन में है। क्यों? अगर हम बात करें कि क्या उदयपुर और ओल्ड सिटी दोनों अटैच्ड है? यस दे आर, दोनों अटैच्ड हैं। उदयपुर से entertainment, travel and then old city, तो ओल्ड सिटी उदयपुर से अटैच्ड है। लेकिन जैसा मैंने कहा डायरेक्टली हम यहाँ नहीं आ सकते, हमें सीक्वेंस फॉलो करना होगा। तो यहाँ पे वन टू मैनी रिलेशनशिप दिखाई जाती है, एक नोड मल्टीपल नोड से कनेक्ट हो सकता है। अब बात करते हैं इसके Disadvantages की। सबसे पहली बात, ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होता है। वाई? क्योंकि ये तो एक बहुत छोटा सा एग्जाम्पल है। अगर आपके सामने काफ़ी लेंदी एग्जाम्पल्स आ जाए तो वहाँ पे आप सोचिए आपको ट्री स्ट्रक्चर कितना कॉम्प्लेक्स दिखाई देगा। ओके, एंड आप किसी एक स्टेज से दूसरी स्टेज तक जाना चाहें तो आपको काफ़ी टाइम वेस्ट करना होगा। हालांकि कंप्यूटर ऑपरेटिंग इसको ईजी बना देता है, लेकिन फिर भी ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स ही रहता है। अब बात करते हैं many to many relationship, allowed ही नहीं है, ये इससे कनेक्टेड है, लेकिन ये ओल्ड सिटी बाकियों से कनेक्टेड नहीं है। कैसे मैं देखिए समझाता हूँ। ओल्ड सिटी ट्रैवल से कनेक्टेड है, ओल्ड सिटी हिल्स और लेक से नहीं कनेक्टेड है। अब आप बोल सकते हो कि सर उदयपुर में ही तो है लेक, ओल्ड सिटी, हिल्स तीनों, लेकिन यहाँ पे हम उदयपुर की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे हम Data Model की बात कर रहे हैं। तो ये जो नोड है ये इन दोनों से कनेक्टेड नहीं है, कनेक्टेड है ये ट्रैवल से, तो ये दोनों इसके सिबलिंग्स हुए, लेकिन इसका और इसका और इसका इन तीनों का इंफॉर्मेशन रिलेशन सेम नहीं है, यानी मैनी टू मैनी अलाउड ही नहीं है, वन टू मैनी हो सकता है। ठीक है, और सिंपल सा है, इसमें ये नहीं हो सकता, जैसे ये जो है ये वन टू मैनी है, ठीक है, लेकिन ये ये रिलेशनशिप या फिर मैं इन दोनों में रिलेशन कर दूं या इन दोनों में रिलेशन कर दूं, ये अलाउड ही नहीं है। वन टू मैनी ही अलाउड है, many to many relation allowed नहीं है, जिसको थोड़ा सा टफ बनाता है। हमें हर बार यहाँ से अगर हमें इसकी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो पहले हम, अगर हम यहाँ पर हैं हमें इसकी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमें लौट के यहाँ करके फिर यहाँ जाना होगा। ये होता है वन टू वन का नुकसान, वन टू वन का फ़ायदा। ओके, लेकिन वन टू मैनी का नुकसान, वन टू मैनी में नुकसान क्या है कि आपको वन टू मैनी में हमेशा वन पे लौटना होगा, देन आप मैनी में जा सकते हो, तो ये रिपीटेशन रहेगा। फिर बात करते हैं रिमोट एंट्री, वही पॉइंट कि मुझे मैं डायरेक्ट किसी भी लेवल पे नहीं जा सकता, मुझे सारे बीच के लेवल्स क्रॉस करने ही होंगे, यानी रिमोट एंट्री भी अलाउड नहीं है। ओके, सो ये था hierarchical data model. Tree structure की तरह बनाया जाता है, नोड्स होते हैं, पेरेंट नोड, रूट नोड, उनमें डेटा स्टोर किया जाता है। ओके, सो मैं उम्मीद करता हूँ ये मॉडल आपको पूरी तरह से समझ में आया होगा। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस टॉपिक से रिलेटेड नोट्स दिए हैं, उन्हें आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसी तरह के वीडियोस और देखने के लिए आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे चैनल को लाइक कीजिए। किसी भी तरह के फीडबैक या सजेशन के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। एंड अभी के लिए गुड बाय।